आदर ये सफाबती जी, इस कोरोना काल में, सभी ख्षेत्रों को रुकावाटों के बीच भी आगे बढ़ने के लिए भर्पूर प्यास किये गए, लेकिन इसमें कुछ ख्षेत्र थे, जिस पर थोड़ा विश्यस बल भी दिया गया, क्योंकि वो व्यापक जनहित में आवश्यक था, युवार पीडी के लिए आवश्यक था, कोरोना काल में, जिन विशेश ख्षेत्रों पर फोकस किया, उस पर से मैं दो की चर्चा जुरू करना चाहूँगा, एक MSME सेक्टर, सबसे ज़्यादा रोदगार देने वाला इक्षेत्र है, हमने शिक्षित किया, उसी प्रकार से खेकी वाड़िक्षेत्र, उसमें भी कोई रुकावत ना आए, उसको निश्चित किया, और उसी के वज़े से मैंने वरनंग किया, बंपर क्रॉफ हुआ, सरकार ने रिकॉर्ड खरीद भी की, महमारी के बावजूद, गेहूं, धान की खरीदी के नई रिकॉर्ड बने, किसानों को जादा MSP मिला, और वो भी Direct Benefit Transfer की स्कीम के तहत मिला, पैसा सीधा, उनके बैंक खातों में जमा हुआ, और मैंने तो पंजाब के लोगों के कई वीडियो देखे, तो कि पंजाब में पहली बार Direct Benefit Transfer से पैसा लेया, उन्होंने ने कहा था, बेरा खेत तो उतना ही साइज है, हमारी मेहनत उतनी है, लेकि खाते में इतना रूपिया एक साथ आता है ये पहली बार जिन्दी की में, इस से पे संकट के समय, किसानों के पास कैश की सुविदा रही, ऐसे कदमों से ही, इतने बड़े सेक्टर को, सौक्स और डिस्रप्शन से, हम बचा पाएं, इसी प्रकार से, MSME सेक्टर, ये उन सेक्टरों में था, जिसको आत्म निर्भर भारत पैकेज का, सबसे अधिक लाब मिला, अलग-अलग मंत्रालों ने, जो P.L.I.S. की लाउंच की, उससे, मैनुफेक्टरिंग को बन मिला, भारत अब, लीडिंग मोबाइल मैनुफेक्टरर बन गया है, और, एक्सपोर्ट में भी, उसका योगदान बढ़ रहा है, ओटो मोबिल और बैटरी, इस छेतर में भी, P.L.I.S. कीम, उत्सा जनक परणाम दे रही है, जब इतने बड़े स्थर पर, मैनुफेक्टरिंग, और वो भी ज़्यादा अतर M.S.M.E. सेक्टर के द्वारा होता है, तो स्वाबा भी क्या है, दुनिया के देशों से ओर्डर भी मिलते हैं, ज्यादा अउसर भी मिलते हैं, और सत्त ये हैं, कि एंजिनेरिंग गूर्ज, जो बड़ी मात्रा में, M.S.M.E. मिल बनाते हैं, इस समय जो एक्सपोर्ट का अंकड़ा बड़ा बना है, उसमें ये एंजिनेरिंग गूर्ज का भी बहुत बड़ा योगदान है, ये भारत के लोगों के कौशल्य का, और भारत के M.S.M.E. की ताकत को प्रदर्शित करता है, हमारी डिफेंस मैनिफेक्टरिंग इंड़स्ट्री को हम देखें, यूपी और तमिल नावरु में, डिफेंस कोरिडोर बना रहे हैं, M.O.E. जो हो रहे हैं, जिस प्रकार चे लोग इस ख्षितर में आ रहे हैं, M.S.M.E. क्षितर के लोग आ रहे हैं, डिफेंस के स्विक्टर में, ये अपने आपके उत्सावर तक है, कि देश के लोगों में इस्तामर्त हैं, और देश को डिफेंस के ख्षितर में हात मंदिर फर बनाने के लिए हैं, हमारे M.S.M.E. क्षितर के लोग, बहुत साहज जुटा रहे हैं, आगे आ रहे हैं, अदरियने सभापती जी, M.S.M.E. कुछ जैम, उसके माद्यम से, सरकार में जो सामान की खरीदी होती है, उसका एक बहुत बड़ा माद्यम बनाया है, और वो प्लेटफॉर्म के कारण, आज बहुत सुविधा बनी, उसी प्रकार से, हमने एक बड़ा महत्मपुन नेने किया, और नेने ये हैं, कि सरकार में 200 करोड से, 200 करोड रुपे तक के जो टेंडर होंगे, वो टेंडर, ग्लोबल नहीं होंगे, उसमें, हिंदुस्तान के लोगों को ही अफसर दिया जाएगा, और जिसके पारण, हमारे मेसर मी सेक्टर को और इसके द्वारा हमारे रोजगार को बन मिलेगा,